मुरादबाद शहर के सिविल लाइन्स तेत मुरादबाद कलब में सीनर सिटिजन वेलफेर सुसाइटी की बैठक आयुजट करा evitar के सबी सिदर से वंपदा देकरी मौजूड रहे कारिक्रम के दौरान आगामी कारिक्रमों को आयوجत कilate करने के साथ पिछले महीने में किये गए कारियों पर मंथन किया गया रविवार को मुरादबाद क्लाब में बैठक के दौरान सभी पददिकारियों ने कहा कि गरμी का समय शुरू हो चुका है और गर्मी के समय में शेहर के नेक स्थानों पर प्याओ की विवस्ताइं शुरू की जाएं जिस से रहागीरों को कुछ गर्मी सिराहत मिले ससाइटी के सभी सदस्यों का ही कहना था कि शिक्षा, स्वास्त और जरूरतमंद व्यक्तियों के मदद करने के लिए हम सब काम करें इन्ही बातों को ध्यान में रखकर हमने आगामी कारिक्रम को लेकर भी रणनी थी तयार की है साथी संगठन में नए सदस्यों की सभागता जादा से जादा रही इन बातों पर भी विस्तार किया इन बातों पर भी विस्तार से चट्चा की गई, इस दौरान कारिक्रम में आई हुए अतितियों का सुसाइटी के पददिकारियों ने फूल मलाएं पहना कर उनका जोर्डार स्मागत किया मज़ पर पहुचने के बाद सबी अतितियों ने अपनी संबोधन में आगामी कारिक्रमों को सफल बनाने के लिए अपने वचार रखे और हमारी इस एसोशेशन की बैठक प्रतेक महा के प्रतम रभीवार को प्राते 11 बजे मुरादाबाद कलब मुरादाबाद में संबन होती है हम ना सिर्फ समाज के प्रती सजग रहते हैं बलकि हम साट वर्ष से उपर की आईू के लोगों की ये संस्ता हर द्रस्तिकोंड से समाज में फैली कुरितियों को दूर करने में हम अपना योगदान देते हैं जैसे कि अभी पीछे निर्वेहत्ता कान लुआ तो हमने स्कूलों में जा जाके बच्चों को महारतर्शन दिया ताकि वो अपने आप में ही बच्चियां हमारी सक्षम हो तो इस तरह के कारिक्रम हम करते रहते हैं ब्रत्यजनों का सम्मान समाज में जरूरतमन थपके के लिए जो भी और कुछ करना हो उसके लिए भी हम तैयार रहते हैं तपपर रहते हैं और प्रतेक महा के प्रत्थम रविवार को हम विविन योजनाओं के विविन कारिक्रमों के साथ अपनी मीटिंग संपन करते हैं दुपैर को दो बच था बैटक का उद्देश हमारा होता है जो हमारे 60 वर से अधिक आयू के लोग हैं उनके लिए उनका एक साधन वो आज भी इतनी आयू के बाद भी समाज की सेवा मे लगे रहे हैं तो हमारा उद्देश समाज की सेवावी के साथ साथ अपना और हम भत्रे बहुत से मेडिकल चेकप भी अपने साथियों के लिए कराते हैं तो यही हमारा उद्देश है कि समाज हमारा सुखी और अच्छा रहे इसी आयोजन के इसी के तहद हम अपना यह आयो वाद में संपार